इंदौर के मेरे प्रिये बेहनों भाईयों बेटे बेटियों इंदौर दुनिया का अधुद सहर है आपके और मेरे सपनों का सहर आपकी जागरुकता के कारण इंदौर तीन तीन बार स्वच्छता में देश में पहले नंबर पर आया है आज हमारा प्यारा सहर कोरोना वाइरस के संक्रमन से लड़ रहा है मैं आप सबसे अपील करना चाहता हूँ औरोना को हमें हर हालत में हराना है और हराने का हिकमात रुपाए किर्पिया करके आप अपने घरों में रहिए टोटल लाग डाउन संपर्क की चैन को तोड़ दीजिए माननी प्रधान मुंत्री जी द्वारा बताई गई लक्षमन रेखा का पूरी तरह से पालन कीजिए अत्यावत सक बस्तों की आपूर्ती भी तिसासन घरों में करने का प्रयास कर रहा है अपनों के लिए अपने लिए अपने बच्चों के लिए अपने परिवार के लिए अपने मित्रों के लिए अपने सहर के लिए कि आप कुछ दिन एकांत में रह नहीं सकते मैं जानता हूँ आप उत सब प्रेमी हैं लेकिन ये समय का तक आ जाए हम घरों में रहे हैं डरें विल्कुल नहीं कोरोना पॉजेटिब केस आए हैं कि तेलिग्टिण पॉज़ीटिपका मतलब यह नहीं है कि कोई ठीक नहीं होगा देश में और हमारे प्रदेश में भी जब अलपूर में सारे पैसेंट्ट ठीक हो गए गॉलियर में कोरणा पाजिटिप पाया तर ठीक हो गया इसलिए डरने के ज़गरत नहीं है दिनों रात हम सब लगे हुए हैं हमारे डॉक्टर्स हमारी नर्स हमारे पुलिस के जबान अधिकारी नगर निगमके हमारे सभी कर्मचारी सफाई कर्मी सहित रेवन्यू कामला हांगनवारी कारी करता है आसा उसा कारी करता है सब मिलके तो लड़ रहे हैं समास से भी बस मेरी प्रार्थना यही है हम सकती करेंगे टोटल लागडाउन घर में रहें जो पॉजिटिव पाए जा रहे हैं उनके संपर्कित लोगों को उनके परिजनों को क्वरिंटाइन में ले जाएंगे लड़ाई जीतेंगे कोरोना हारेगा इंदोर जीतेगा बस आप अपने घरों में रहें प्रिसासन को पूरा सहयोग करें समस्या बड़ी है लेकिन होसला उससे भी बड़ा है मैं माफी मांग रहा हूँ पहले ही हम सक्ति करेंगे आपके लिए इंदोर के लिए क्रिप्या करके पूरा सहयोग कीजिए और कोई कस्ट हो तो माफ कीजिए आईए मिलके कोरोना को हराए इंदोर जीतेगा बहुत बहुत धन्यवाद